नमस्कार स्वागत है आपका न्यूस प्लस में मैं हूँ आर्शी बढ़ते हैं अभी की ताजा खबरों की ओर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने पीम किसान सम्मान निधी योजना की नौवी किश्ट जारी की और साथ ही किसानों से वर्च्वल मीटिंग कर उन से उनके हालातों के बारे में पूछा उन्होंने जाना कि किसानों को इस योजना का कितना लाब मिल रहा है देखे ये रिपोट परताफी जलामा तो कलेक्टर केचरी भी जवाँ सांदार छे एक दम जबर जस चाहिए जीतेंद्र जी आप बलो चाहिए मनें केवाम आगो के तमना योजनानी खबर नोती आन तमें के येनों लाबड नोता ले ते उकेम थियो को कि ओन्ध नान शाइब लाब मले जोने अबे मले जब आमले मले पहले जालें है बच्चे महीं पहले बोर मोर थिकमर पड़ी िसो द्हों नान मोले जेंथा आओ आने तमें शुँ खेती करो जो आ खेती आने पशुपालन नो दंदो करू यहां पशुपालन में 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 देशना दुद्नों भाव पचास्ती उफर नो चे साहिए और गायनो? गायनो तीस्ती उफर मोले चे पेट प्रमाने अटले तो दर्मीने अलग अलग गोई साहिए और खेती मां सु करो चो? वो डांगर वाईवु चे अमना तुएर बनावु और इना पची डांगर काड़ी ने अपने भीड़ा पर बनावु सुसाहिए जितने जी आपने पीएम किसान योजनाना चे बबेएजार पर आपने मुकलिये चे ये रकम मड़ी जाहिए? आपने टाइम सरच अनले अमारा खाता मान सिधा जमा थए जाहिएचे ये बाउम पर यतलाज नहीं पंडू निरादार वरुद पेंशन पंड़ेशाहीए मदलाव मता ओने विद्वा पेंशन पंड़ेशाहीए पत्पता मान जमा थएजाहएचे पर जितने भाई तमारा गामना बाकी खेड़ूतों ने पण 22,000 रुपया खाताम जमा थाई जाएचे बराबर आँ बद्धाना थाई जाएचे बच्मा कोई बच्चे डखल नत करतु नो कोई कटकी कमप्णी नसी आपके बच्मा ना कोई कमप्लेन नहीं बिलकुन इमान दा कुस deliver बिलिधार निक्राओ निकले तो गामडाम पहुंता पहुंता 15 जाएचे जाएचे अँ कि कोकि शाओ पालने थिनिल्ली मेम घआ अनी देशनोहिं जवर्जर्द्वाँ नेतरुत्व समभडवा वर्ड़ा कोई नेता होई तो मोई योटितना धो म्तुन पूरह ऑद्क वहां दखल गिरी करी सके साहिब। विशेस रुप से छोटे किसानों को आज हर संभव सहायता दी जा रही है। पियेम किसान सम्मान निदी हो या फिर एप्पियोस के माध्यम से छोटे किसानों को संगटित करने का काम ये बहुत काम आ रहा है। यही नहीं आज अगर गुजरात के छोटे किसानों के फल सब्जी देश के दूसरे बाजारों तक सुरक्षित और तेजी से पहुँच पा रही हैं तो इसमें किसान रेल का भी बहुत बड़ा योगदान है। तो आप लोग इसका फाइदा उठाईए और जितने बाइत हमने बाद दाने कुपकुप शुपकामना हुमारी धन्यवाद। किसी तरह की असुवधा का सामना नहीं करना चाहिए। सभागर भी पहुँचे जहां पर जन प्रतिनिदियों एवं पार्टी पदाधिकारियों के साथ उन्होंने बैठक की। अलेक्टरेट सभागार में सीएम ने देवी पाटन मंडल के विकासकारियों कानून व्यवस्था एवं कोबिट प्रभंधन की समीक्षा बैठक की। बारत के लिए हर किसी ने अपना सौ फीसिदी योगदान दिया लेकिन एक खिलाडी ऐसी थी जिसने सौ से कहीं ज्यादा फीसिदी अपना योगदान इस मुकाबले में दिया जिसमें भारत को जीत हासिल हुई और भारतिये महिला होकी टीम पहली बार उलम्पिक के सेमी फा बारत के लिए हर किसी ने अपना सौ फीसिदी योगदान दिया लेकिन एक खिलाडी ऐसी थी जिसने सौ से कहीं ज्यादा फीसिदी अपना योगदान इस मुकाबले में दिया जिसमें भारत को जीत मिली और भारती महिला होकी टीम पहली बार उलम्पिक के सेमी फाइनल में दरज़λα बात कर रहे हैं भारती महिला होकी टीम की गोल कीपर सवीता पूनिया की सवीता टोक्यो में आस्ट्रेलिया के सामने भारत की दीवार बन कर अड़ी रही और टीम को जीत दला कर ही दम लिया विश्व की नमबर दो महिला होकी टीम आस्ट्रेलिया के खिलाब भारत ने अपना एस तर का खेल दिखाया और पहले कौर्टर में आस्ट्रेलिया को लाग कोश्चों के बाद भी बड़त नहीं बनाने दी दूसरे कौर्टर में भारत ने अच्छा खेल दिखाया तीसरे और चौथे कौर्टर में कंगारू टीम ने एक के बाद एक मौके गोल के लिए बनाए लेकिन भारतिय दीवार यानि गोल कीपर सवितापुनिया ने कंगारू टीम के सभी पैतरों को फेल कर दिया यहां तक कि जब मैच आखरी के कुछ मिंटो पर था तो पैनाल्टी कॉर्णर के जरिये औस्ट्रेलिया स्कोर को बराबर करने के करीब पहुँच गई थी उस समय भी गोल की पर सवितापुनिया ने भारत के लिए दीवार बनने का काम किया और गेंद को जाल से बाहर ही रखा आखरी के कुछ मिंटो सवितापुनिया गेंद पर बैट गई थी और गेंद को भारतिय खिलाडी के पास कर औस्ट्रेलिया को गोल करने से रोका था अजरीन खबरों को जानने के लिए देखते रहें न्यूश प्लस न्यूश प्लस 24 इंटू 7 चैनल को सब्सक्राइब करें अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाएं